नमस्कार गुड़लग टिप्स में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अर्पित दोस्तों वोज लेकर आते हैं हम आपका देहने के राश्य फाल बताएंगे क्या नया होने वाला है आज आपके दिन में आपका दिन अच्छा होगा क्या लाब दिलाएगा साथ ही बताएंगे आ आपके अपने कारिकरम गुड़लग टिप्स में दोस्तों क्या करना है आपको आज के दिन को सफल बनाने के लिए साथ ही क्या कहता है आज का आपका राशवर बताने के लिए हमार साथ हमार स्टूर्यों में मॉझूध है जाने माने चोतिश अचारे पंडित मुकेश चासर प्रश्किलों से निकल ने काल बस कुछ आसान से उपायों के साथ बस आपको हमें कॉल करना है हमारे नमबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है साथ साथ आपको हमें अपने जन का तारीक जन्म का समय और जन्म का स्तान बताना है तो देर इस बात की उठाए अपना फवोनोर खादीजें में कॉल चली उससे पहले जान लेते हैं आपके सितारों के हाल ऑपकी सितारों की चाहर मुलक टिप करकम के सभी दश्कों पर वरवान शीहरी का, मालक्षमी का, माबगला मुखी का, शिर्वाद और कपदस्टी हमेशा बनी रहे, आप सभी का कल्यान है आए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपके ग्रहों की चाल, आपके सितारों की चाल आज के दिन को शुब बनाने के लिए आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, इन सब पे चर्चा करेंगे साथ ही साथ जानेंगे माता पिता के चरण इसपरश करने से मिलने वाले चार वरदान के बारे में तो शुरुवात करते हैं आज के दैनिक राशी फरक के साथ में पथम जो राशी वो है मेश राशी मेश राशी वाली जो हमारे दर्शक है आज आपके मन में जो बैचेनी काफी रह सकती है और उस बैचेनी को आपको संतुलित करने की कोशिश करनी है बैलेंस करने की कुशिश करने हैं अपनी प्राइटीज जो हैं वो बिल्कुल आज साफ रखने हैं आज के दिन के सफलता के लिए केले के पोदे की पुजा कीजेगा निशेत तोर पर दिन अच्छा रहे हैं अगली जो राशी वो है व्रिशव राशी प्रिशव राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आज जो आपका फैमिली मैटर्स हैं उसके उपर आपको काफी धियान देना होगा और समय भी देना होगा कारिशेतर में जोश में आकर किसी को भी आज कोई उत्तर नहीं देना है आज के दिन के सफलता के लिए अगली जो राशी हुआ है मिथुन राशी वाले जो हमारे दर्शक है आज आपको अंजान लोगों पर भरोसा नहीं करना है और अपनी कंसंट्रिशन को बार-बार भंग नहीं होने दिना इस बात का ध्यान रखेगा आज के दिन के सफलता के लिए बेल को पाला कवर्षी खिलाएगा पूरा दिन बहतरी इन रूप से बचलेगा पंडी जी आगे ही राशीन की दर बढ़ने से पहले हमें एक मेल ले ले लेते हैं हमेरे पास मेल आया था दिव्या जी का इनकी जन्म की तारीक है 17.07.1922 और जन्म का समय है शाम का शेवज का टेरा मिनट का पंडी जी अपने भाविश्य के बारे में जानना चाहती है और आने वाले दिनों में इनका करियर किस तर रहेगा वो भी जानना चाहती है आपसे और कैन की गौर्वर्मेंट जॉब लग पाईगी या नहीं लग पाईगी देखे बिटा आपकी जन्म कुल्डी में निश्यत तोर पे गौर्मेंट जॉब के चांसेज हैं देव गुरु ब्रह्मा ब्रेस्पती स्वाम आपके भाग्यस्तान में बैठ है शनी स्वागराई जो है फानेंशिल सेक्टर को मजबूत कर रहा है और जो जुपिटर है देव गुरु ब्रह्मा ब्रेस्पती वो आपके लग फेक्टर को काफी मजबूत कर रहा है Everything is good और गुरु की मादशा चल रही है अभी गुरु में गुरु का अंतर आपको खतम हुआ जुलाई 2015 में अब आगे 2018 जनवरी तक का आपका एक बहतरीन समय स्टार्ट हुआ है अगर आप अभी कोशिश करती है गुर्मेंट जॉप के लिए तो निश्चित तवर पे 2016-2017 इस वेरी गुड एस पर केरियर अस्पेक्ट और जो आपको विशेश रूप से सावधानी रखनी है वो ये रखनी है कि नियमित रूप सेक तो भगवान सूरी के अरादना आपको अवश्य करनी चाहिए क्योंकि सूर्य आपकी जनव कुल्डी में आपका भागेश है उसके साथ में यदि आप चाहते हैं कि आपको सरकारी नौकरी प्राप्त हो तो नियम बान लीजे वें थी बुढ़र के बुढ़र के दिन गणे जी वाराज के दर्शिन करने हैं उसके साथ में गवसीवा जवा बुढ़र के दिन अवश्य आपको करनी चाहिए सदल से उपाय कीजिएगा पंडे जी लिए दर्शक भी हमारे साथ जुड़ गया है जैपूर से रवी जी है इनकी जन्म की तारीख है पाथ साथ उन्निसो एकराण मेरे और जन्म का समय शाम का चार बच कर अर्टिस मिनट का आप का बहुत बहुत नारे समय फूर में पूछे आप क्या पूछने चाहते हैं अपनेजी से अलो जैशे किष्णा बेटा is देखे वरे अपकी जन्म कॉद्ली में सबसे पहले चीज तो यह है कि आपका रिवती नक्षति का जन्म है रेवती नक्षत्र जो है वो गंडमूल नक्षत्र में आता है पैदा होते ही 27 दिन में इसकी पूजा होनी चाहिए शनी डाकोत का दान होता हावन यग्ये का प्रोग्राम होता है यदि आपके माता पिता ने वो रेवटी नक्षतर गर्णमूल नक्षतर की शांती करवा ली थी बच्पन में ही ठीक 27 वे दिन तो अतियुत्तम में नहीं तो जब भी ये नक्षतर आए हर 27 दिन में नक्षतर आता है तो आपको उसकी शांती करवानी है इस बात का विशेश रूप से ध्यान रखेगा शुक्र की मादशा राहू का अंतर आपको चल रहा है जनवरी 2014 से और ये खतम होगा जनवरी 2017 को राहू इट्स क्रियेट अन्वांटेड हर्डल्स बगैर बात की समस्याएं खड़ी करने का काम राहू करता है हर चीज में रुकाउट है कोई भी काम स्टेट फारवर्ड नहीं होता होना ये राहू का काम है ये राहू आपकी जनव कुर्ली में चलेगा जनवरी 2017 तक उसके पशात आपकी जीवन का एक बहतरीन समय शुरू होगा लेकिन वो होगा 2017 उन्वर्स से आपकी जनव कुर्ली में गुरू उच्च का होके बैठा है भागिस्तान में लग फैक्टर इस वेरी गूड शनी स्वग रही है आपकी जनव कुर्ली में अगर आप अपना स्वेहम का काम करते हैं तो भी आपको बहुत अच्छा फल मिल सकता है इधर अगर आप सरकारी नो है तो केले के पाउदे के प्रास में घी का दीपकर वश्य लगाये करें और कम से कम 11 पर इक्रमा करें आपका विवाबी होगा और आपकी केरियर में स्टैबिलिटी भी पंडीजी अपनी बेटी विनीता के लिए जानना चाहती है विनीता जी की जन्म की तारीक है 3-4-2006 औ मिनाक्षी जे अपने टीवी की वॉल्लूम जरा कम कर लीजे फिर अपना सवाल पूछिए मेरी बेटी है न बोट जिद्धी हो पढ़ाई में ध्यान नहीं जेती है पहले आती आप पढ़ाई में उश्या आती आप बहुत कम जोर है देखो बेटा मिनाक्षी आपकी बच्ची की जन्म कुली बहुत अच्छी है वैसे अभी समस्या यह है कि इसको 18 साल की राहू की मादशा चल रही है जो बच्ची है वो राहू की मादशा में से गुजर रही है अभी शुरूआ इसका सन 2010 से और राहू इसके एजुकेशन हाउस में बैठा है पढ़ाई के घर में तो राहू साब जैसे चलता है तो कहीं न कहीं एजुकेशन सेक्टर में फ्लक्ट्वेशन कर सकता है उतार चड़ाव कर सकता है तो एक तो आप गोमेद रत नाता है सवा पांच रती का उसका चान्दी में पेंडेंट बनाके रहीवार के दिन इस बच्ची की गले के अंदर काले दागे में और साथ साथ में इसको बोलिए कि बिस्तर में बैठके पढ़ाई नहीं करेगी टेवल कुर्सी पे बैठके इसको पढ़ाई करना है पूरब या उत्तर दिशा की तरफ मुख करते हुए और संभव हो तो आप कोशिश करी क्योंकि इस बच्ची की जनम कुर् बाकि इसकी जनम कुली बहुत अच्छी है सरकाली नौकरी प्राप्त होगी जीवन में बहुत बड़ी सफलता है बच्ची प्राप्त करेगी सिर्फ राहु क्या चक्कर है तो वह अभी थोड़ा सा निकल जाने दीची पंडेजी अब के लिए आरती जी भी जोड़े है हमार पूछे पंडेजी से अरती जी अपने सवाल पूछे पंडेजी से अरती जी आपकी जनम कुली में चंदरमंगल योग बनावा है चंदर मंगल योग बड़ा ही शुब योग माना जाता चतुरतमाओं में और आपके नोकरी घर का जो स्वामी है वो है मंगल मंगल आपकी जनम कुल्ली में चंदर के साथ में बहुत ही शुब योग बना रहा है सूर्य बुद्ध अधित्त योग आपकी जनम कुर्ली में है देव गुरु ब्रह्मा ब्रैस्पति उच्चिके होके आपकी जनम कुर्ली में बैठे यह और होलस्कोप इस वेरी परफेक्ट दो समस्या हैं पहली समस्या यह है कि अठारा साल की राहु की मादशा आपको चल रही है राहु का काम ही जब तक आप दो सो परसंट नहीं दोगे तब तक आपको सो परसंट नहीं मिलेगा तो you have to put extra efforts थोड़े से आपको प्रयास ज़्यादा करने की ज़रुत है राहु की शान्ती के लिए गोमेद रतन सवा पांच रती का मद्धेमा उंगली के अंदर आप धारन कर सकते है रह विवार के दे पास में कोई भहरुजी का मंदीर हो तुम्हा दर्शन करिए दाल की कचवरी दैयमर्ति चड़ाईए दूसरी जो समस्या है वो यह है कि आपका भागेश शुक्र आपकी जनम कुली में नीच का हो के बैठाए मेहनत के साथ में यदि लक नहीं हो तो फिर जीवन में कुछ भी प्राप करना संभाव नहीं रखता है तो यदि आप चाहती है कि आपका भाग्य पून रूप से आपका साथ दे तो शुकरवार के दिन चीटियों को आटा बूरा आवश्य खिलाए चोटी कन्याओं को यथ यदि आपके चिंता की आवश्यक्ता नहीं पंडिजी विल्या उदयापूर से मीना जी भी जूड़ी है हमारे साथ जो कि अपने रिलेटिव विनीता जी के रह जानना चाहती है विनीता जी की जन्म की तारीक है चार दस दो हुजार चार और जन्म का समय सुबह का आट मेना जी आपका बहुत बहुत सुगत है हमारे स्विक्स में अपना सवाल पूछे है मिएजी अपने सवाल पूछे है मेना जी आपने सवाल पूछे है अग बच्चे इतने मतलब बनलगता अभी वह दे रही वह अगे उनका भविश्य कैराएगा और व बच्चे इतने मतलब परेशान करते हैं और पड़ा नहीं मेना जी आपने जो बच्ची की जनमकुली भेजी है उस जनमकुली में कुस चीजे विशेश महत्वकी है इसके द्वादश भाव में सूर, बुद, मंगल और गुरु जो सबसे शुब ग्रह होते हैं नो में से वो द्वादश भाव में बैठें ये इंडिकेट करता है कि ये जो बच्ची है ये फौरण के अंदर सेटल होगी, विदेशों के अंदर ये बच्ची सेटल होगी, अथा अधन संपत्ति इस बच्ची के पास रहेगी, पिता के घर में शनी जो है वो पिता के घर के अंदर बैठा है वो भी विश्योग बनाता हुआ, तो पिता के सुख मे में फ्लक्शूशन आने लग जाता है लेकिन इसके कुंड़ी चुकी मांगली खोरस्कोप है इसको थोड़ा प्यार से समझाए दोनों बच्चों के गले में चांदी का चंद्रमा डाल दीजिए सोंबार के दिन अभी इशाद में मत डालेगा नवरात्य पक्ष में डाल दीज प्रति दिन और उसके साथ साथ में तुलसी का पौधा और केले का पौधा दोनों एक साथ में रख दीजिए और आपकी सिस्टर जो भी है उनको बोलिएगा कि नेमित रूप से 11-21 परिक्रमा दोनों की एक साथ करनी है तुलसी की पौधे की और उसके साथ साथ में केले के पूजा करनी है, घीका दीपक जलाना है, जलारपन करना है, निशिट तोर पे जीवन में अगले ही कुछ महीनों में आपको चमतकार देखने को मिलीगा। चलिए अभी के लिए आगे बढ़ते हैं, क्या कुछ खास है आज करक सिंग और कन्याराशी वाले जातकूं के लिए? गरक राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज फाल्तू बाते और जो बिकार की जो चिंताए हैं, तो वो आपके दिल और दिमाग में आती जाती रहेंगी। उन चिंताओं को दर किनार करके अपने काम पे ध्यान दीजेगा। निशित तोर पे इवनिंग तक शाम तक आपको कुछ बैटर रिजल्ट्स यूविल गेन मिलेंगे आपको। आज के दिन की सफलता के लिए विश्नु मंदिर में इतरा वश्य चड़ाईगा, पूरा दिन अच्छा कुछ देगा। बात करते हैं सिंग राशिवाले दश्कों के बारे में। तो सिंग राशिवाले जो हमारे दश्क हैं आज बहुत सारी नई प्लानिंग, नए जो थौट्स हैं, विचार हैं वो आपके मन में आएंगे, आपके दिमाग में आएंगे। कई तरह के जो मामले हैं, जो समस्या हैं वो अभी भी उलजीवी डिख रही हैं। उन उलजीवी समस्याओं को आपको पूरे कंसंट्रेशन के साथ में उसको निप्टाना होगा। आज के दिन की सफलता के लिए किसी छोटी कन्या को कुछ मीठा वशी खिलाईगा, पूरा दिन अच्छा कुछ रहेगा। अग्ली जो राशी वह है कन्या राशी, कन्या राशी वाली जो हमारी दल शक ए आज किसी प्रॉब्लम में न फसें, ऐसे समस्या में न फसें, ऐसे जंजट में न फसें ४ाया सथ कीचेगा। आज के दिन की सफलता के लिए गव माता कुपाला को वशी खिलाएगा पूरा दिन अच्छा को जाएगा चलिया परवक्त उचला एक छोटी सी ब्रेका पर आप कही मत जाएगा जल्द वापस लोटते हैं गुद्लग टिप्स में